तो नबस्टार्स आती हो मैं योडेश रूपता है बाब फिर से स्वारेट करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पाट सला रेलवे एक्जाम में बचो रेलवे टा एक मातर ऐसा चैनल जो टेवल और टेवल आपको ट्लास ही नहीं बलकि सेलेक्शन भी देता है और इसी सेलेक्शन की टड़ी में हम लोड ये जो सिरीज चल लाई थी धनुस बैस साइंस स्पेसल सिरीज आज इस्टा पंद्रवा लेच्चा रहे मैं डेली आपको साइंस के बहतरीन कोशन सौल रहाता हूँ आप मेरे साथ इन साइंस के कोशन को सौल टीजे रेडूल ट्लास देखते हैं कि कितने हमारे पास कोशन है और तीस रंबर की जो तयार है चाहरे तीस रंबर क्यों बचों आपको पता है कि बीश कोशन साइंस के पुछे जाएंगे और इन सब को मिला के मैं पैटन चला रहा हूं तीस कोशन ना ओके तो चलो फड़ी से सब लोड़ फटा करना चाहते हैं वो भी बिना कहीं जाए बिना किसी ओफ-लाइंग कोच उनको जॉइन किये तो आप मेरी ये फिजेट स्टी टिताप को और डर सकते हैं जो ती सिर्फ और सिर्फ दो सुनचाथ रुपए तो इसमें आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कोर्स प्लस बुक ये दो आपको लिंट सेंट को टीज आईडी जिससे ये आपको आपको और डर सकते हैं ओटे चलो आज देखिए आज पहला कोश्चन जल्दी से मुझे पढ़े के बताईए आज पहले कोश्चन का क्या टांसर किस्टे साथ जाना चाहिए आपको फॉर्मला पता होना चाहिए जोड़ों ने न्यूज रियल लाइफ इस्टाइल में साधी टली है अरे ये क्या भूला है भाई तो जिन्दरी पहला कोश्चन का आइंसर मुझे बताओ सीटेन में कितने हाइड्रोजन के परमाडू है बचो आपको पता है कि जितने भी हमारे पास हाइड्रोटार्बन है जो भी हाईड्रोटार्बन है हरे इन हाईड्रोटार्बन का आपको इस्ट्रक्चर बनाना जरूर आना चाहिए नहीं स्ट्रक्चर तो फॉर्मला लिखना जरूर आना चाहिए उन्होंने बोला है सीटेन अब आप मुझे बताओ आपको पता है सीटेन क्या होता है वैसे सी 10 का मतलब N बराबर आपको 16 रखना पड़े रहा N बराबर 16 और A नी लगा हुआ है बच्चो और A नी का मतलब क्या होता है तो कहा देना A नी का मतलब होता है L 10 C N H 2 N प्लस 2 बताइए चलो आज सद यह जा है तो N बांच जैसी आप 16 रखोड़े तो यहां 16 रखिए H और जैसी 16 रखना जाए रहा 16 दूरी 32 दो 34 तो हाइड्रोजन परमाडू की संठिया बताइए टिश्टे साथ जानी चाहिए सर 34 टे साथ जाना चाहिए औप्सन नमबर B टे साथ जाना बताइए बात सबको क्लियर है तो इस्टा सही आंसर के इस्टे साथ जाना चाहिए औप्सन नमबर B के साथ भाईया औप्सन नमबर B इस्टा सही आंसर हो जाए रहा 24 ते साथ 22 इस्टा सही आंसर नहीं है मेरे दोस्त दानक ये डा इसटा सही answer है 34, चोटी बात यहां इन्हों ने C10 में पूछी है, बात किस में पूछी है, सर बात पूछी है C10 में और formula मुझे बता रहा है, है hydrogen पर माडू ती संथिया 34, clear है, same तरीति मुझे बताए, diesel में क्या पाये जाता है, ओ स्वरी, petrol में यह पाये जाता है, अज़र कौन सा हाइडरो कार्बन पाय जाता है तो कहना पैट्रोल में में पाय जाता है और टेन C8H18 हाना C8H18 ये और 10 किसमें पाय जाता है सर आपका पाय जाता है हाना बेटल बे ठीक है तो गलती बढ़ टीजिए आजे बढ़ते हैं इस कोशन के और लगाई ज़रा इस सवाल को ट्राइ केए क्या कहता है यह अला सवाल थोड़ा कायदे में लगाई यह ठोटी है सर एलपी के प्रिवेस कोश्चन है क्या बच्चा एक बाँ बताईए दिव्या पांडे मैं सब को यही बात बोलता हो ग्रूप डी 2018 के ग्रूप डी 2018 के प्रिवेस यहर कोश्चन लगाने का फैदा क्या आप लोगों को ग्रूप डी 2022 में हुआ मुझे आप इस बात का अंसर दीजे 2018 के प्रिवेस यहर कोश्चन लगाने का फैदा क्या 2022 में हुआ मैं ऐसा नहीं रहता कि प्रिवेसियर नहीं लड़ाना चीए लेगे ELP technician की जो प्रिवेसियर question है वो मैं ज्यादा तर करवा ही चुटा हूँ आपको class में लाटा अज़ा मैं बार बार वही question solve का हूँ तो तुम नहीं आत्या seat रहे हो और धोटे साथा ऐसा हो लिया कि जैसा group data pattern था उससे advance version 2022 में पूछा रिया और यही advance version ELP में आ दिया तो आप क्या टोड़ोटे तब तो आप यह टोड़े कि हाँ मैंने तो सर्फ पूरा पढ़ा था मैंने तो पूरा पढ़ा था फिर भी उत्त耳 linz जिनकी सट्यों टन्पार्थ 2-1 और ईट है वच्चों सट्यों टन्पार्थ 2-5 याइत फिर यह बोलो जा रहा है इन्हें संपर्ट Πे में रठा जाता है जिस्ती पावर 6 टाност है बच्चो दोनों उत्तर लेंज है उत्तर लेंज टा मतलब यह हुआ ठी आप P1 की बार टीजे या P2 टी बार टीजे दोनों आपको टैसा मिले रहा पॉस्ट्टू मिले रहा है कि नहीं तो मेरे भाई यह बताओ P1 और P2 जो नेट पावर होती है नेट पावर ऐसी दोन डालते है P1 और P2 टी जो नेट पावर है वो 6 डियप्टर है तो बोला दरा है टी बताइए सही आंसर सही विटल्प चुने पहला विटल्प है सही होज़न की फोटरस दूरी इतनी होडी आपको मुझे बताना है कि इस्टा सही उत्तर टिस्टे साथ जाना चाहिए अब बड़े कहा देज साथ सुना बचो पहला और तीसरा आंसर देटो यह लेंस की फोटर लंबाई है वो भी सेंटीमीटर में तो मैं डिरेक्ट कह सबता हूँ कि लेंस की फोटर लंबाई जो होती है वो 100 बटे पावर और नेट पावर है 6 डियोप्टर यह तुम्हारा सेंटीमीटर में जाना चाहिए तो 100 बटे 6 यानि 50 बटे 3 सेंटीमीटर यह तुम्हारी नेट फोटरस दूरी है यानि पहला सही है पहला भाई साब सही है और देखे इसे बात पावर जो है वो 2 अंपाथ 8 है अब आप खुद बताओ 2 अंपाथ 8 है तो टोटल 3 हो डिया और टोटल 3 6 डियोप्टर है तो ए अनुपाथ 2 अनुपाथ 1 है यानि पहली पावर हो जाएगी 4 डियोप्टर और दूसरी पावर हो जाएगी 2 डियोप्टर इस्टा बतला सर ये वाला उत्तर भी सही है 4 डियोप्टर और 2 डियोप्टर तो पहला और दूसरा वाला पार्ट जो है वो हमारा एद्दम करेक्ट आंसर हो जाए ठाओ, अफ्शन नमबर सी टे साथ, ओटे, ठीके, सब को ख्लियर हो जाए ना, तो अफ्शन नमबर सी इस्टा सही आंसर हो जाए पहला और दूसरा, बड़ा प्यारा सवाल था, चलिए, नेस्ट कोशन की और बढ़िए, कोशन नमबर थर्ड का आंसर दीजे, पढ़िया, बताईए, उमान्ट सोमनाथ अलोन, अच्छा, लाइट गई, दिव्या, पिरू, क्या बात है, थोड़ा इपर सेशन रू शेयर भी कर दो, और जुनों रावितर सेशन रू लाइट निकिया, पहले बड़ दवात एपर लाइक कर दीजे, बताईए सवाल का सही मेंडल जो है, एक गड़ तक थे, और ये में रहने वाले थे, आश्ट्रिया ते, आश्टेलिया नहीं, आश्ट्रिया, ओके, और याद रखना, ये पेसे से कौन थे, सर्ट ऐसा तो पादरी थे, तो ये पेसे से पादरी थे, और किसी चर्च पादरी थे, इनका जो एस्प धा रखना मेंडल नहीं मटल के पौधवे बहुत सारे एस्पेरिमेंट किये जिसकी बज़े से मेंडल को हम लोग फादर ओफ जैनेटिक के नाम से जानते हैं ठीके तो फादर ओफ आज़ा तो पूछे जैनेटिक किसे बोला जाता है तो टेय देना ये मेंडल सापको बोला ज जड़े एठीपदार बहुत ध्यान से सुना ये सवाल को भी अरा डाइडाम नहीं दिया दिया लेग शोटि तो जोगरी पड़े हम लोड ऐसी डाइडाम बना ले जे बस आप सुनते रही ये सवाल को बहुत ध्यान सुनियारा एकिए पदार के दो तार P और Q सनांथ़ा मे और लम्बाई दुढ़नी है बस अब यहीं से अंदाजा हो त रहा है यहीं से अंदाजा हो त रहा है मुझे चाहिस सबसे पहले आपने बनाया अब अब इस सीरी में जोड़ना है ये डाइडाम आप काह सकते है तो मेरे भाइए बता ओ यह तो भारा कॉन्च सी छड़ हो देए सर यह P हो जिए और यह कॉन्च सी छड़ हो देए सर यह Q हो जै जान सुनदा इसते लंबाई डितनी है L ऊटे इस्टा एरिया है सुर से इरिया है A सर QT लंबाई कितनी है 2L इस्टा एरिया कितरा है AY2 सुनना है न सब लोग AY2 ऐसा बोला जा रहा है फिर बोला जा रहा है कि बताईए सहोजान तुल प्रत्रोध कितना होना चीए मुझे तुल प्रत्रोध बताना है बताईए आंसर कैसे निटले रहे ये सवाल हाना पाईसम सट आईवम हाँ बिर्कुले तम सही बता रहा है बच्चा तो आप कैसे बताईए अगर ये दोनों सीरीज में जोड़े हैं तो इनका रजिस्टेंस R1 इस्टा रजिस्टेंस R2 और जल्दी बताईए अगर नेट रजिस्टेंस निकालना है इन दोनों का तो मुझे बताईए R1 और R2 को आपस में जोड़ना रहेगा बहुत सीधा सा कॉंसेप्ट है या तो R1 कैसे निकले रहा तो कहना रजिस्टेंस निकालने का तो R1 का मान निकाल लिया मैंने रो L बते E अगर यहां मैं R2 निकालूँगा तो R2 पराबर हो जाए रहा रो टोटी पदार तो वही है लंबाई L यानि 2L और डिवाइड भाई एडिया A A मतलब A बाई 2 टोटी आधाए तो मेरे भाई यह मान आ जाए रहा तुम्हारा दो उपर चला जाए रहा चार रो L बते A ए देखो ठीके पहले आँ मुझे बताएए यह दोनों मान सब तो क्लियर हो रहा है फटा पड़े पर सब लोग कमेंट रहे बताओ यह दोनों मान क्लियर हो रहा है सिम्पल सा फार्मुला होता है रो इंटू L बते A ठीके सर एप पर लाइव नहीं होता है क्या नहीं बच्चा एप पर रिकॉल्ट टटके अप्लोड होता है अब इनको दोनों टो जोड़ना है तो आप यह कुछे बताओ अगा इन दोनों टोटाटे जोड़ा जाए रहा तो चार और एक पांच हो जाए रहा जिस्की वज़े से आंसर जो जाने वाला है वो 5 रो एल डिवाइड बाई ए फाइब रो एल डिवाइड बाई ए ओफसर नमबर एट एसाथ ठीटे क्लियर होड़े है ना कैसे लड़ा है सवाल चलो आरे बढ़ते नेश्ट क्वेशन की और यह वाला सवाल ट्राइट इज़े क्वेशन बर पाच बादाई जादी सूत्त आईसा दीज़े प्रवीन वेरिडोड दिव्याद क्या बात है अलोन थोड़ा इपर और सेसन दूर शेयर करो भाई जिन्होंने भी तर सेसन दूर लाइट नीटिया लाइट भी टर दीज़े और फड़ा बढ़ जल्दी से एपर शेयर कर दीज़े बताईए इस सवाल का सह यह अंसल किष्टे साथ जाना जीए बढ़ती भी आयू के साथ निम्न में से कौन सा हार्मोन इस्तरावण घट कर आधा हो जाता है आप मुझे बताईए इन में से वो कौन सा हार्मोन है जो बढ़ती भी आयू के साथ घट कर आधा हो जाता है जैसे कि GTH, Melatonin, HGH, Estrogen इन में से कौन सा हार्मोन है जो बढ़ती हुई आयू के साथ आधा हो जाता है अरे बच्चा सोमनाथ पहला चेप्टर अप्लोड हो जाए दूसरा भी अप्लोड हो जाए आप पढ़ो तो पहले पहला देरो GTH हार्मोन हो जिए इस अलावा HGH हो जिए यह हमारा निटालता है pituitry gland, estrogen hormone एत्रेका female hormone होता है बच्चो यह निटालती है ORI लेदि जो melatonin hormone होता है यह कौन निटालता है तो कह देना यह निटालता है बच्चो पीनियल और यही वो hormone है जो बढ़ापे भी जाके यह समय के साथ ढटके ठैसतो आधा हो जाता है जटो यही रीजन है जिए भी हमारे बढ़े माबाप होते हैं उनमें melatonin hormone कम हो जानी की वज़े से ही उन्हें दिन और रात में यानि उन्हें जो sleeping cycle है वो बिड़ड़ जाता है कई बार उनको रात में नींद नहीं आती समझो बात को ओके तो यह melatonin hormone जो होता है वो उम्रे के साथ साथ कम होता रहता है और धार रखना इसलिए सही अंसर और बीटे साथ जाए रहा है कल मैंने आपको इसका एक पॉइंट भी बताया था अड़र आपको याद हो तो कल मैंने आपको कहा था कि melatonin hormone जो है इसे biological clot भी टहते है biological clot क्यों बोला जाता है क्यों यह हमारे sleeping cycle को कंट्रोल करता है हमारे जातने और सोने को कंट्रोल करता है इस बाट तो याद रहे रहा melatonin hormone हना ठीटे तो आफसर अरमर हमारा कौन से जाए रहा बीटे साथ चलो next question देए यह लिए बचो ऐसा सवाल ना बड़ी confusion create करता है यार आप लोगोड़े ऐसा सवाल जरूर पढ़े होंगे पहले लगे जब जब इस तरह के question आपके सामने आते हैं तो हमेशा ना हमें confusion सी सी रहती है हमेशा एक confusion सी रहती है सर एक लास गेंड़ बाला Newton गेंड़ बाला Newton लो से क्राइए मैं समझ नहीं पा रहा हूं मुझे पूरा डिटेल बताओ हाना क्या रहा हो थोड़ा अच्छे डं से लिठो मतलब मैं यह रहा था कि ऐसे सवाल ना हमेशा हम लोगों confusion करते है और कभी इसका concept नहीं clear हो पाता है भाई साब कि इसका सही answer क्या होना चाहिए तो मैं अभी 10 मिनट आपका लूगा 10 मिनट के बाद अगर जीवन में यह सवाल कलत हो जाए तो नाम मदली दीज़ा देख यह सवाल क्या है बोला जा रहा है कि यदि एक वर्णान महिला एक समान वाले बच्चे बोले जाए तो बच्चों अलग answer हो ठीक है सबते सब लोट C answer दे रहे हैं कुछ B answer दे रहे हैं भाई थोड़ी देख लिए रहें करो मैं बता रहा हूं मैं बता रहा हूं ठीक है चलिए सुनिए और मैं फिरते रहा दू इसमें variety बहुत बनती है question में इसमें variety बहुत बनती है तो कई बार इसका answer C B D सब आपने सुने हो रहे हैं लेगे प्रस्ण अभी भी फसा हुआ है कि किस variety में कौन सा answer मुझे देना है ठीक है चलो आप सुनो धान सुना बोला जारा एक वर्णांद महिला मतलब मेरे पास एक महिला है जिसे पहले से वर्णांद है वर्णांद का मतलब होडिया कि उसे color blindness है वर्णांद महिला मतलब उसे color blindness है ओके तो बच्चों जिसको color blindness होता है जिस महिला को महिला के पास एटस एटस गुड़ सूतर होते हैं और इस्टे पास टलर ब्लाइडनेस है इसलिए मैंने ऊपर जो है दो नोटों जो है डॉट बना दिया मतलब इस्टे पास टलर ब्लाइडनेस है बच्चों अगर ये महिला वहाथ होती अगर ये महिला जो है कह सकते हो केवल और केवल वहाथ होती सिर्फ वहाथ तो हम हम इसना क्रोमो सोम दिठाते हम इसना जो गुडशूट दिठा दे वह सिर्फ और सिर्फ एक्स के उपार एक बिन्दू लगाते बस तो पहले याप यह समझो ती वहाट कैसे दिखाय जाता है और जिस्टों यह बीमारी होती है नहीं सुना है यहां एडीज एजिप्ट मच्छर देंडु हो दिया सुना, नहीं, यहां ऐसा है, महिला में अगर वर्णान्ध है, तो X टी उपर, दोनों X टी उपर हम डॉट लड़ा देंगे, और अगर वो सिर्फ वहाथ है, सिर्फ वहाथ है, तो उस्टे उपर यह टड़े, इतनी बात सप्रोट क्लियर हो गई ना, आप दूसरी बास सुनो, तो प्रस्ण में यह बोला जा रहा था, कि यदि एक वर्णान्ध महिला, मतलब महिला पूरी तरह से वर्णान्ध है, इसलिए हमें यह लेटी चलना पड़े रहा, कैरियर में यह वर्णान्ध है, यानि बिमारी से ड्रसित है, फिर समान द्रश्टी वाले पुरुष से आए ये बात आप सबको clear हुई ने clear हुई एट बाद commentator पताओ ये बात सबको clear हो रही ना हाँ हाँ एक्स ट्रोमोसोम में ही हमारा टेस्ट अत्त हो वर्णान यादि ब्लैंडेस ट्लर ब्लैंडेस दिखाई देता है चलो इन दोनों का cross ट्राते हैं बच्चों अगर इन दोनों का cross ट्राइंगे तो पहले x dot का cross दोनों से साथ ट्रा दिया जाए यानि x टे साथ ट्रा दिया जाए और x dot का cross y टे साथ भी ट्रा दिया जाए फिर ये दूसरा वाला x dot तो इस x dot का cross x टे साथ हो रहा पहले वाले x अब फिर X डॉट का क्रॉस Y के साथ होगा समझो तो जब इनका आपस में क्रॉस टाए दाए दा तो क्रॉस टाने के बाद ये चार पॉस्बिल्टी बनी दी पहले X टा दोनों के साथ दूसरे X टा दोनों के साथ समझ में आयक नहीं आए आप देखोड़ा सर ये क्या है पहले ये मुझे बताईए तो कह दे न ये है सर लड़की लटडी निलिठ जहारा दा यार लड़की सुनना ये क्या है सर ये है लड़का सुनना है न सब लोग ये क्या है सर ये है लड़की और ये क्या है सर सर ये है लड़का अब प्रसन ये है ति इन में से तिष्टे पास बिमारी है और तिष्टे पास बिमारी नहीं है समझो तो बच्चों लड़की में सिर्फ 8X लगा हुआ है यह देखो लड़की भी 8X है तो यहाँ पर भी 8X है और यहाँ पर भी लड़की में 8X है तो दोनों लड़कियों में सिर्फ 888X आया है जिसकी वज़े से हम कहेंगे कि लड़की में बिमारी नहीं होगी, होने वाली जो लड़की पैदा होगी इन दोनों के टॉम्बिनेशन से, तो उस पे लड़की में बिमारी नहीं होगी, लेगे लड़के भी देखिए क्या है, तो लड़के में बिमारी है, ठोटी X में भी है, X में भी है, Y में तो होता ही नहीं है, तो आप कहेंगे कि वर्णाता कि जो बिमारी है, जिसको आप बोलोगे कि इसको color blindness है, तो दोनों जो लड़के होंगे, वो color blindness से ग्रसित होंगे, क्या होंगे बच्चो, ग्रसित होंगे तेके, प्लियर है न, अब इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला है उसके पुत्र होंगे, सिर्फ पुत्र पुछाए, पुत्र मतलब लड़का, तो कहना लड़के में आप देखिये, लड़के में हमारा कलर्ग ब्रैनिस है, है, तो सभी समान दरश्टी के होंगे पुत्र गलत, आधे पुत्र समान होने आधे वर्णांद गलत, भाईया आधे डहा, दोनों हमारे वर्णांद है, फिर तीन चौथाई, एक चौथाई, मतलब दो लड़के हैं, और दो लड़कों कुट्या काट कर, एक चौथाई और तीन चौथाई टड़ोरे, बेटू फुट्या, इसलिए इसना सही अंसर ओफसर नमबर D के साथ जाना चीए, ठी सारे ते सारे जो लड़के हैं, सभी लड़के, सभी लड़के, वर्णांद होन रहें, अफसर नमबर D, मैं अभी छोड़ू न नहीं, मैं आपको छोड़ू न नहीं, पहले आप मुझे यह बताओ, यहां त प्लियर है अब मेरा अडला प्रस् logistics जो इसथे बात फिर पुछा जाए गाg Art कहेगा कि इश से पैदा होने वाली जो लड़की है इन दोनोते कॉबिनेशन से पैदा होने वाली जो लड़की है पैदा होने वाली लड़की है उस्का विवारा फिर से नार्मल प्रूष्टे साथ हो रिया मतलब इनसे जो पैदा होने वाली लड़की है उसका विवाहा फिर से नॉर्मल प्रूष्टे साथ हो रिया अब मैं इसको हटा देता हूँ ये तो आपको समझ में आ रिया हो डा और चाहे तो मैं इसको यहां लिख देता हूँ कि जब महिला वहाठ होती है जब महिला कलार ब्राइडनेस की वहाठ होती वच्चो तो उसको रिप्रेजेंट किया जाता है इस पूच इस तरह से ठीरे अब प्रस्री आए रहा ति इन दोनों के कॉंबिनेशन से लड़के भी पैदा होगे वह यह लड़की भी पैदा होगी तो मैंने यह कहा ति इनके कॉंबिनेशन से जो लड़की पैदा हुई है उसका विवहाठ कर दिया दिया है नॉर्मल लड़के के साथ नॉर्मल ल अगर इनके combination से यानि इनके combination से जो लड़की पैदा हुई थी, दो लड़की पैदा हुई थी भाई सब, मतलब किसी भी एक लड़की टब विभार, मैंने दूसरे normal लड़के के साथ कर दिया, तो आप मुझे बताईए होने वाले बच्चे में क्या क्या आपको नजर आना ची यह, अरे repeat कर रहा हूँ, आप परसाद मत हो यार, अगर मैंने आपको clear नहीं किया, तो क्या मतलब है मेरे पढ़ानेटा, यह सब इसलिए है, तो माली की लड़की पैदा हुई, x, x, फिर normal लड़के के साथ मैंने, अडला भी वहाँ हो रहा ना, अडला भी वहाँ, तो चलि x, dot का cross, y के साथ, सुना है ना जबलो, फिर x का cross, अडले वाले x के साथ, और फिर x का cross, यह y के साथ, यह देखो, यह combination बनेडा, यह combination बनेडा, मेरे भाई, तो क्या possible हुआ, तो कहना possible यह हुआ सर, इसमें देखो सर, एक लड़का पैदा होगा, और एक यह वाला लड़का ह हो जड़ा, तो इस्ता मतलब यह हुआ, एक लड़का नॉर्मल होगा, यह नॉर्मल लड़का है, तुनो, और यह बताए कैसा लड़का होगा, विर x, y लड़का होता है, तो यह ग्रसित हो जाए न, तो मतलब, दो लड़कों में से 50% चांस होड़े, एक नॉर्मल होगा, और एट ग्रसित होगा, ठीके, लड़कियों में सुनिये, लड़कियों में एक्स एक्स, यानि लड़कियों में एक्स लड़की नॉर्मल होगी, और एक्स, उपर डॉट एक्स, तो ये वहाथ होगी, यानि एक्स लड़की क्या होगी, वहाथ होगी, एट लड़की क्या हो डिए? वह हट मेरी बात को थोड़ा सा समझने की कोसिस करना तो इनके कॉंबिनेशन से जो लड़की पैदा हुई उस्टों मैंने नॉर्मल लड़के ते साथ साधी टा दी और नॉर्मल लड़के ते साथ साधी टाने के बाद देखी ये रिजल्ट विला सबको तो पहली लड़की माली चार बच्चे उस्टों पैदा थी है और चार बच्चों में दो लड़के दो लड़की हो ली जो मुझे दिखाई दिया तो मैं ऐसा कह सकते हो मेरे भाई कि आप ऐसा कह सकते हैं क्या कह सकते हैं सर कि ये वहाठ लड़की है लड़की लिख लेना आगे ये कह सकते हो टी ग्रसित लड़का है लड़का लिख लेना ये नॉर्मल लड़की है और ये कह सकते हो नॉर्मल लड़का है ठीक है और दूसरी बास सुनों चलिया इसकी लड़की ते विवाह नॉर्मल लड़की ते साथ किया थे मैंने कहां सर इस्टा उल्टा कर दीजे इस्टा जो लड़का है इस्टा जो लड़का था यानि एक्स और ये वाई सर इस्टा विवाह मैंने किया नॉर्मल लड़की के साथ तोटी पता दोड़ने चलता है ये तुम्हें टलर ब्लाइडने से नॉर्मल लड़की के साथ विवाह थिया इसके लड़के के या नॉर्मल लड़की के साथ विवाह थिया अब मुझे बताएए ठीक है अब मुझे सर सेकेंड जनरेशन से क्या रिलेशन है ये भी बता दीजे बुट में भी पढ़ा था अरे सेकेंड जनरेशन ही तो मैं बता रहा हूँ भाई साब ठीक है आप मोज़े बताओ ये लड़का वहां सो उठाया मैंने जुनका बेटा था लड़की नॉर्मल है तो इसमें भी देटो चार पॉस्विल्टी बनेगी एक्स डैस एस फिर एक्स डैस वाई एक्स डॉट वाई का एक्स वाई और वाई का हमारा अब ये वाई वाई तो कुछ होता ही नहीं ना वाई वाई तो कुछ होता ही नहीं है कुछ mistake कर दी यहाँ पर यह लड़की थी न x x लेना चाहिए था तो x यहाँ पर यह x आए रा x x ओके और y xy और y xy यह देखिए हाँ वो मैंने साही तर दिया वो मैंने साही तर दिया दो नूप वह था तो यहाँ पर भी देखो फिर से हम लोगों को क्या मिला तो सर हम लोगों को अब मिला है देखो नौर्मल लड़के क्या मिले हैं तो कह देना हम लोगों को मिले हैं सर नौर्मल लड़के नौर्मल लड़के मिले हैं नौर्मल लड़के मिले हैं और दोनों लड़किया पता यह कैसी मिली है सब दोनों लड़किया जो मिली है वो वाहट मिली है ठीटे? तो कभी भी ऐसा कोई भी सवाल आगे से आए तो अंधी में आंसर नहीं लगाना है अंधी में आंसर नहीं लगाना है आपको कैदे में समझना है ति उसका आंसर ट्या होना जी है हाँ, अरे उज्वल मंडल मैंने सही तर दिया भाईया मैंने सही तर दिया ठीटे? ठीटे? एक बार कमेंटर रहे बताओ ये सब तो समझ में आ दिया कि मैं एक एट इजम पर लोल ले लूँ भाई पहले मुझे बता दो तो कि मैं तभी आजे बढ़ूँगा ये सब तो समझ में आ दिया कि नहीं आया बताइए अजर एक जम्बल मैं और ले लूँ माल लीजे मैंने आप से कहा टी, कलर ब्लाइड ने इस्टा एक ड्रसित लड़का है ड्रसित लड़का इस्टा विवाहा नॉर्मल लड़की ते साथ हुआ है नॉर्मल लड़की के साथ हुआ है ड्रसित लड़के ता विवाहा नॉर्मल लड़की के साथ हुआ है ठीके फिर तुमसे बूला जा रहा है कि कितने ब्वाए हमारे ड्रसित होगे देखो ब्वाए होगा तो ड्रसित होगा या नॉर्मल होगा ठीके और कितनी लड़की यानि कितनी डल ड्रसित होंगी नॉर्मल होंगी या फिर टैस तो वहाथ होंगी देखो लड़कों में दो पॉस्बिल्टी है या तो लड़के जो पैदा होंगे वो ड्रसित होंगे या नॉर्मल होंगी और लड़कियों में तीन पॉस्बिल्टी है या त तो वो नॉर्माल होगी और या फिर बताईए क्या होगी वहाँ ठोगी ठीके चलो बताईए ड्रसित लड़का है इस्टा पतलब क्या हुआ X और यह Y नॉर्माल लड़की है तो X X जैसे एट बच्ची टेहरा है गल में कभी नहीं हो गाया क्या अरे बिल्कुन होगा अगर य दूर्सित लड़की होती हो चलो इस्टा डाउट पर दूर कर देता हूं इस बच्चे टा इस मेरे भाई यहां पर दोनों में लाराना पड़े रहा चलो अगर मैं इस्टा जो है क्रॉस ट्रादू यानि ड्रसित लड़का और ड्रसित लड़की जिस्टों हमारे पास चैसा तो कलर ब्लाइडने से है चलिए क्रॉस्ट आईए possibility देखी क्या है तो X, X ये पहले वाले X टाई फिर X, X दोनों टेसा ट्रा दिया Y तो X, Y अब ये X, ये Y ये दे दे रो मैंने क्रॉस क्रा दिया क्रा दिया न वहाँ का मतलब क्या होता है बता दो carrier, carrier वहाँ का मतलब carrier तो ये देखिये, इस बार दोनों लड़कियों में देखी जरा दौर से तो दोनों टे उपर दो दो डॉट लगे हैं, यानि ये लड़की जो है, ये लड़की जो होड़ी, वो ड्रसित होड़ी ड्रसित और दोनों टे दोनों जो लड़के हैं वो दोनों में भी देखिये, एक्स में लगा हुआ है तो दोनों टे दोनों लड़के भी ट्या होड़े, ड्रसित होड़े हाँ वो एक बच्चा पूछ रहा था ना कि लड़कियों में तभी नहीं उड़ा तो मैंने कहा ना ती लो ड्रसित लड़का ले लिया ड्रसित लड़की ले ली हो रिया अरे यह वाला कॉंसेट समझ में आ दिया अरे आ दिया बढ़े बताओ जल्दी से इस्टीम शॉट ले उस्टा सा इस्टीम शॉट लेजिए बार ले जिए मैंने आप से कहा कि जो पहला वाला इस ज्पिल तरह उस्टो ले ले लेते हैं लोड़ एट बार मैं पहले वाले पीजेंपल पर पाई कि यहां लिटा बiform लड़की झाँ आकर यहां था समान्व लड़की ले लेते हें कॉंसी लड़की ले लेते सर वहाट ले लेते लेते में एक में एम हट MMA वहात है यह ही लेदे तो होत्या यह तरैना पटेड्ग वाट लड़की में एक डॉट हटाना पड़े रहा उपर से अना वाट लड़की में एक डॉट हमें उपर से हटाना पड़े रहा यह वाट लड़की रहा रप्रेजेंटेशन है ठीटे चलो बताईए ट्रॉस्ट आएंगे तो क्या होड़ा तो ठीदे ना ग्रसित लड़का है X2 पर ही लड़ाना है दारखना वहाँ लड़की है तो किसी 8X2 पर लड़ा होड़ा अगर मैं दोनों ग्रॉस्ट आदू तो X, X फिर X, X अब Y टक आएंगे तो X, Y और X, Y यह देखिया तो सोचिए चलो बताईए इस्टा अंसर क्या होना चाहिए लड़का कौन है लड़की कौन है नॉर्मल कितने हैं और धन्दवाद धन्दवाद देखो मैंने बता रहा मैं जो टुछ भी आता है सब आप पर निछावार कर दूँगा विश्वास मानिए मुझे लेटी टा करना है मुझे आभी 10-15 सालों में मैं आप पहाडों पर नजर आऊँगा फिर आप भी मेरा वो देटी है वो डेटी आज जो इन बाबा की ट्रपा से मैं धनी बन लिया तो बस मुझे आड़ी चलती बाबा बनना है तो जो टुझे मेरे पास सवापीटा है तो ये ट्या है तो कह देना इसे बोला जाएदा ड्रसित लड़का और लड़की तो आप बता ही लोड़े ये ट्या है तो केवल एक एक्स में लड़ा हुआ है बडल वाला भी एक्स से तो ये वहाथ है लड़की वहाथ लड़की और ये ट्रसित लड़की ओके ये ट्या है सर ये तो है एक्स और वाई है तो इसे बोला जाएदा ड्रसित लड़का ये क्या है सर सर इसमें किसी में नहीं है सर यह नॉर्मल लड़का अज़ा इपा बताओ आप इस समझ में आ दिया आप इस समझ में आ दिया एक बार कमेंट टड़ो थमसर टड़ो यह जो दिल विल बड़े है थोड़ा बेशते रहा टड़ो यार कमेंट वाट्स में उपर नीचे चड़ता है तो अच्छा लगता है देखने में अब तुम लोग तो समझ में आ दिया अतनी आया जल्दी मुझे बताईए अब समझ में आ दिया अज़ाण अब समझ में आ दिया है तो अब यह टेल्पुलेशन आपको करनी है कि मेरे पास एक ड्रसित लड़की है और मेरे भाई नॉर्मल लड़का है तोटी लड़का तो वहाठ हो नहीं सकता ठीक है ओके ग्रसित लड़की है नॉर्मल लड़का है सब लोग जल्दी से एक बार करिए और करने के बाद मुझे बताईए कि तितनी लड़कियां ग्रसित होंगी नॉर्मल होंगी या वहाठ होंगी तोटी तीन पॉस्विल्टी है लड़के में कितने लड़के नॉर्मल होंगे या फिर ग्रसित होंगी चलिए बताईए अंसर वेट कर रहा हूँ थोड़ा हो सकता है ति आज नंबर आप कोशन कम हो पाए लेट कोई बात रही आज आपने ऐसा कॉंसेट सीठा है जिस्टे बाद ना किसी की हिम्मत नहीं हो डी टी ऐसे सवालों में आपको भर्मित कर दे चाहे वो रेल्वे बोर्ड हो चाहे टीसीएस पैटर्न हो विश्वाज बानी है मैं आपको एक दू मिनट कर समय दे रहा हूँ टर्ने के लिए ग्रसित लड़की को टैसे सोटर्ना है नौर्मल लड़की को टैसे सोटर्ना है तिसमें क्या होने वाला है मैं आप लोगों को समय दे रहा हूँ मुझे देखना है कि टितने लोग इद्धम सैयांसर देते हैं दोनो लड़कियां वहाँ थोड़ी सोमनात लाहा ने टहा है सबसे पहले दोनो लड़कियां वहाँ थोड़ी पूरा बताईए सौकट में मत मुझे बताईए ठीक है? चलिए तो आप मुझे बताईए ड्रसित लड़की का मतलब क्या हुआ? कि यहाँ भी X, यहाँ पर भी X ड्रसित लड़की नॉर्मल लड़की का मतलब क्या हुआ? टिसी में भी आपको डॉट नहीं लगाना दो ग्रसित दो गल वाहट रोसन कुपाद देटा हाँ है चलिए देखते तो मेरे भाई यह बताओ ड्रसित लड़की यह रही नॉर्मल लड़का यह रहा अगर इन दो रोटों मैं क्रोस करा हूँग रहा तो क्रोस से क्या पॉसिबिल्टी बने दी? X, dot X फिर X, यह Y फिर यहाँ वाला X X है, और फिर यह X हमारा क्या बने दा है? चर, Y के साथ, यह देखे ऐसा पुछोटा अब सवाल यह है टी टॉन क्या होड़ा? भाय भायवा, मजा दिया तो यह देखे, यह क्या है? सर, किसी 8 में लगा है तो इसे बोला जाएगा ड्रसित लड़की इसे बोला जाएगा ड्रसित लड़की सर, इसे जा बोला जाएगा? इसे भी बोला जाएगा ड्रसित लड़की टूठी, 8 में लगा? ने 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 एट में है ना एट में सॉरी सॉरी एट में है तो वहाथ लड़की बोला जाए रहा एक के लिए वहाथ लड़की तेस्तमाल यूस टरते हैं और ये भी क्या होड़ा बच्चो सर इसे भी बोला जायदा ड्रसित लड़का मेरी बात समझ पा रहा है ना तो इस प्रसंटा सही आंसर होगा कि दो लड़किया जो है वो वहां ठोंगी और जो दो लड़के हैं वो ड्रसित होंगे सब्का समझ में आगे ना चलो आगे दिखिए नेस्ट रोक्षन ये लिए ट्राइम वारी जल्दी से आले सवाल को फटा पड़ मुझे बताईए ट्रोशन नमबर सात्वेटर सही आंसर इस्टे साथ जाना जीए पढ़िए जल्दी जा हाँ कुछ लोगों के एटम सही आया था ठीके चली आंसर जल्दी दीगे एक कड निरंतर परिमार के बल द्वारा कार किया जाता है जो हमेशा कड के वेट के लंबत होता है बहुत अच्छी बात कड की गती एक विमाम में होती है तो यह किस परिठार की होगी यानी सही विक पर चुनों बच्चो एक लाइन बहुत तरड़ी इन्हों ने बोली ये बीच में लाइन ये बोली है कि लगने वाला जो बल है वो हमेशा टड़ के वेट के लमवत होता है बच्चो जब भी तबी लगने वाला बल उसकी वेलोशिटी की डिरेक्शन के परपेंडिकुलर होता है बलकी डिरेक्शन वेलोशिटी के परपेंडिकुलर होता है वहाँ पर याद रिखेड़ा एक ही कॉम्बिनेशन पॉस्बेल है जैसे कि मैंने ये सल्टल बनाया बच्चो सल्टल का अगर ये वाला पॉइंट ले तो यहां वेलोशिटी डिरेक्शन यहां पर वेलोशिट हो कि ये कोई पार्ट किल माल लीजिए एंटी ट्लॉट वाइस घूम रहा है से तो वेलोशिटी डिरेक्शन ऐसी हो लेकिन आपको पता है कि जब कोई पार्ट किल किसी व्रत में घूमता है तो उस पे लगने वाला फोर्स सेंट्री फ्यूरल फोर्स ऐसे होता है बताए होत चु जब भी तभी आपका फोर्स वैलोशिटी डीरेक्शन के परपेंडिकुलर होता है तो यांना हमारा एक व्रत को नर्मार होता है और प्वरत को नर्मार होता है तो इस्था मतलब यह हुआ टि इस्टी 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 जो पांट होना जब व्रत्ताकार motion होता है तो बचचो speed constant रहती है, latenny, direction change हो रही है मेरे दोजिज ़न नहीं रह सकता, क्यों ठ़ुटी weight एक सदिस रासी है, सदिस रासी है, तौराड इस्तिर है, गलत, सब तौराड भी तो सदिस रासी है, बात समझ पासين दर है दोनों सर सदिस्रासी हैं और जब दोनों सदिस्रासी हैं तो दिसा चेंज हो रही है तो दोनों हमारी क्या हो जाएंगी बदल जाएंगी डती जूरजा बच्चों डती जूरजा के फॉर्मले में K बराबर half m v square में बच्चों पता क्या होता है सिर्फ speed आती है यहाँ पर V क्या होता है speed आँ भाई साब और speed constant है जब speed constant है तो डती जूर जा constant हो जाएगी तो यह 3 और 4 यह इस्टा सही answer जाना चाहिए option number D के साथ बता yes very good 3 और 4 सही answer हो रहा जल्दी बाजी तो कोई भी नहीं मचाएगा त्राइबारी है यहाँ ले सबाल को reaction बैलेंसिंगर कोशन है question number 88 और बताइए सबाल ना सही answer इस्टे साथ जाना चाहिए तोड़े बाद सेशन तो light कर दो याद मैंने आज इतना बढ़ी आपको concept बताया लड़का लड़की है और यह सब फलाना डिटाना उट पठा light और बच्चे पी समझेए कम से कम 100 प्लस होनी चाहिए आज बोला दर आये कि बच्चों यह reaction दी रही है उस reaction में लिटा हुआ है PB3O4 अब प्लस थोड़ी सी जना छोड़का मैंने SCL लिट दिया फिर आगे थोड़ी सी जना छोड़का मैंने PBCL2 लिट दिया फिर थोड़ी सी जना छोड़का मैंने क्लोरीन लिट दिया अब फिर थोड़ी सी जना छोड़का मैंने H2O लिट दिया लाइन से इन्होंने A, B, C, D, E टह दिया अब फिर क्या बोला जा रहा है B और C अनपात मुझे बता दो तितना होना चाहिए बढ़ा आसान सा स्वाल reaction पहले balance दीजे तभी आप इस स्वाल तो solter पाओगे अन्यथा नहीं तो जब भी तभी ऐसी कोई reaction दिखे टड़े तो सबसे पहला time category है तो सर यहाँ 3 PV है तो टनफा में यहाँ पर मुझे 3 PV लडाना पड़े रहा सिर्फ 3 ही आपने लडाया तो यहाँ पर 1 PV टनना पड़े रहा देखो यहनि हमारी जो PV है ना वो balance होड़ा है अना अब रही बात chlorine की अब रही बात chlorine की chlorine कैसे बनेगा PbCl2 है देखो यहाँ डड़बिड़ी हो डिख यहाँ जो है ना सर यहाँ क्या है सर यह है PbCl2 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 तो PbCl2 है मेरे भाई तो पता क्या करेंगे 3 दूनी 6 chlorine और 6 दो 8 chlorine 8 chlorine इधर लाना है तो यहाँ 8 Cl लगाने पड़ेंगे 8 HCl भाई 3 दूनी 6 chlorine 6,2,8 तीटे 8 chlorine balance हो डिया सर अगर 8 chlorine है तो यहाँ confirm 8 करना पड़े आपको hydrogen balance टीजे oxygen balance टीजे 4 oxygen 4 oxygen 8 hydrogen 8 hydrogen लाने लिए सर यहाँ पर मुझे 4 से multiply लाना पड़े यह दे दो तीटे तो मिरे भाई यह हमारा concept है अब इनो ने किस्टू टीश्टू क्या बोला यहाँ A बोला है यहाँ पर B बोला है यहाँ पर C बोला है यहाँ पर D बोला है यहाँ पर E बोला है तो फड़ापड मुझे बताईए B और C टाइज अन पार कितना हो जाए रहा 8 रेशियो 3 8 रेशियो 3 ये हमारे प्रसंटरा सही आंसर जाना चाहिए option number D टे साथ टेट टेट चलो आजे बढ़ते ट्राई बारी ये याले सवाल को कल भी मैंने इस तरह येट सवाल सोल टाया था आज भी एक स्वाल है बढ़ा असाम होता है अला सवाल एदव इजी कॉंसेप्ट है दिखाई सब्सक्रों दे रहा है ना हरा परपत्वे दिखाएड है 2 ओम में धारा 3 एंपियर है मतलब परपत्वे ये है तुभारा 2 ओम का रिजिस्टेंस और इसमें धारा का मान इन्होंने टेह दिया सवाल में 3 एंपियर एदम कह देख साथ सुनना परपत्वे दिखाएड है 2 ओम में धारा 3 एंपियर है तो 5 ओम में सक्ती बताए मतलब ये जो 5 ओम का रिजिस्टेंस दिखाएड है नहीं ये 5 ओम होटे बच्चों इस पांच ओम में मुझे पावर बतानी है तो दिखाएड बोलो अब आपको लगे डाटी ये सवाल बड़ा कठीन है मेरे बाइट कठीन नहीं है अरे यार चुटकी आज नहीं बज़ रही बहुत आज़ान जवाल है यार लेरी चीजे समझने पढ़े डिटी आपको लगाना टैसे ऐसा रही है है कुछलो डिष्टा परणामी रेजिस्टेंस निकाले ने दुनिया भलती चीजे निकाले नहीं मालिक मैंने अपने बच्चों तो आस्तरी चीजे नहीं बताई है मैं तो कहता हूँ दिमाद लगाई है कि अब इसको कैसे आसान कर सते हैं मैं बताता हूँ बच्चों ये जो तीन ब्रांच है ना ये तीन ब्रांच बच्चों ये तीन ब्रांच आपस में समांतर है और समांतर का मतलब होता है voltage समान होना चीए तो उपर वाली ब्रांच ना voltage निक्राला जाए तो V बराबर IR तीन दूनी 6 सर V बराबर IR तीन दूनी 6 voltage उपर है तो बच्चों 6 voltage तो हरेक्टर होना चीए चार ओम पहले से है तो यहां धारा बहा दीजे डेर्ड एम्प्यर्टी ताटी डेर्ड गुडे 4 डेर्ड गुडे 4, 6 voltage हो जाए यहां 5 और 6 ओम पहले से है 5 और 6 ओम पहले से तो यहां धारा बहा दीजे 8 एम्प्यर्टी और 8 एम्प्यर्टी धारा बहा दीजे जिससे की voltage हमारा समान हो जाए बदो पहले आप सब लोड मुझे ये इस सारा टटे बताएए ये जो मैंने एदम धिमाट लगाते धुआधार धिमाट लगाते जल्दी से यहाँ डेड़ और जल्दी से यहाँ 8 MPL लिद दिया ये सब को समझ में आया की नहीं है देखो बहुत सारे लोड इसको क्या टट रहे होंगे इसको कह रहे होंगे 2, 4, 6 इस्टा रेशियो है पर उसको 1, 2, 3 टट रहे होंगे हैं और फिर और भी बहुत त्रड़े त्रड़े दिमाट लगा रहे होंगे लेकिन मैं तो कहा रहा हूँ सीधा सा दिमाट लगाओ याल सीधा सा दिमाट ये है कि ये तीनों हमारे समांतर में है और तीनों समांतर में है तो तीनों पर वोल्टेज बराबर होना चीए तीन दूनी 6 वोल्टेज है तो यहाँ 6 बनाने के लिए कितना टा मल्टिप्लाई डेड़ का ये लो भाईया पांच और एट सीरीज है छै ओम हो गिया तो छै वोल्टेज बनाने के लिए सिर्फ एट एम्पियर ही धारा अरे बलता है ये मज़ा आज ये नहीं आया अच्छा अब पूछा जा रहा था पांच ओम में पावर तो पावर का फॉर्मला होता है आई स्ट्वार इंटू आर सीधा सीधा टहिए कि पांच ओम में धारा बहर ही ये एक रजिस्टेंस कितना है बच्चो पांच तो मेरे भाई बच्चो आंसर जो आ जाएड़ा वो पांच वाट आ जाएड़ा बताईए ती तरह ठूसूरत सवालता हो ठूसूरत रवालता हो अपने ठूसूरत धन से सौल वीटर दिया अब हमसे पूछो ना अचा चार ओम में पावर चाहते हो लिटाल देंगे एक ओम में पावर चाहते हो लिटाल देंगे तुम्हारी जो मर्जी यो मुझसे पूछो मैं बताऊंगा चलिए आदे बढ़ते दसवा नमबर से यह लिए ट्राइमारी इदर आई सवाल को दसवा नमबर बैलो जी से आया वोटोशन है बैलो जी से आया वोटोशन है बोलो जाना है कि कॉलम 1 और कॉलम 2 को मैच्ट आई है ट्रालम 1 में टेस्ट क्रॉस है मोनो हाइबरिट रेश्यो है बैक क्रॉस है डाइबरिट रेश्यो है वैसे आपनो मोनो हाइबरिट और डाइबरिट वो जो अभी लेक्चर हुआ था उसमें तो पढ़ लिया होड़ा अभी इस संडे इस संदे सामके साथ बजे मैं अभी फिर से एक मेरा थन लेते आने वारा हूँ जिसमें मैं बाती बचा जो पार्ट है न मेंडल सो लोटा जैसे कि आपने अभी मेंडल के तीन नियम नहीं पढ़े वो ला उफ सेडरेशन क्या होता है प्रता कर नियम क्या होता है फिर आपने टेस्ट क्रॉस नहीं पढ़ा बैक क्रॉस नहीं पढ़ा ओपिन क्रॉस नहीं पढ़ा सेल्फ क्रॉस नहीं पढ़ा रेसी प्रोटल क्रॉस नहीं पढ़ा इस अब नाम आपको समझ में आना चाहिए तो वो सारे नाम मैं भी क्लियर कर दू रा, फिलाल इसका आंसर तो आप बहुत सटीर धन से दे सकते हो, ठोड़ा, तोड़ी आप साब साब देख पा रहे हो ड़े, ती तीन रेशियो एट, ये तुम्हारा मोनो हाइबिरेट रेशियो में आय था, ये तुम्हारा मोनो हाइब नमबर दे दो, देखे, समने दे भी दिया, देखा, अवारे क्लास के श्टुडेंट राफी तेज है, दो के बारे भी नहीं पता था, कुछ A, B, C, D नहीं पता था, क्या है टेस्ट क्लॉस, क्या है बैक क्लॉस, आंसर लग जिया, और सही भी लग जिया, ठीके, तीन एंप से सॉल्ट आल लेते, बहुत अलाम से सॉल्ट आल लेते, उसमें भी दिट्टत रहाती दोस्त, मैं भी एटेस्ट जंपल ले लूगा, तो टेस्ट क्रॉस, बैक क्रॉस टेलिया, आप संडे वाली क्लास सामके साथ वजे देख लेना, तो वो पूरा क्लियर हो जाएदा, चल इतरब क्रोमियम है, इतरब सोडियम है, इतरब सिलिटॉन है, आप मुझे बताइए, टिष्टी मैचिन, टिष्टे साथ होडी, बताओ, कुछ चीज़े तो बड़ी कॉमन है यार, मतलब वो तो काफी जादा कॉमन है, जैसे कि सोडियम, भाईया, 1-2-2-2-2-2-3-1, यह त सोडियम तो मेरा S-blot है, तो जब S-blot है, तो आप कहा सकते हैं कि A का आंसर Q के साथ जाना चाहिए, S-blot है ना, तो जब सोडियम S-blot है, तो A Q के साथ जाना चाहिए, A Q कहा है, बच्चो दो आंसर में यह देखो, कोई बात रही है, फिर इसके बात P-blot, सिलिकॉन देखो सोडियम बैडनीशियम, यह S-blot होता है, अलुमिनियम से लेके, फिर हमारा 18 तक, जब P-blot होते हैं, तो सिलिकॉन हमारा क्या होता है, P-blot होता है, तो बीटा हमारा किस्टे साथ जाना चाहिए, P-blot जो होना चाहिए, सर वो सिलिकॉन हो जाएदा S, तो Q दे बात S आना च है, बातिया और भी आपको clear टरना चाहिए, जैसे क्रोमियम, 18 से लेके, 18 से लेके, जिंड तक, क्रोमियम, 24, इस्टेंडियम, इत्रेस, टाइटेनियम, 22, वैनेडियम, 23, यह सब D-blot element होते हैं, बच्चो, तो D-blot element में दिया जाया है, P-वाले में, आना, और भी clear हो दिया आपको, चलो, next question देए, ओके, बच्चो, application पे, माई पार्ट सला application पे, basic science और इंजिनेर्ट ट्राइन का एक ऐसा बैच, जो आपके ELP technician बनने के सपने को साटा अर्टर सबता है, मैं इसलिए बोलना हूँ, कोटी, 40 number का CVT2 के part A में 40 number पूछा जाए रहा है, और मैं आपको कम से टम इसमें से 35 plus number दिलाऊंगा, विस्वास मनी इसना course इतना लाजवाब बनाए, अना सिर्फ 399 पर उपए में BACD टा course अभी ले लीजे, ठोकि जैसे अभी ELP का technician रफॉर्म आई रहा, तो सैद ये दाम बढ़ जाए रहा, आपको टरना क्या है, 3693, 825, 760, इस नमबर पे ट्रॉल करके आप ये batch ले सकते हैं, या फिर डारेक्ट, माई पार्ट सालर application डाउनलोड कीजिए, और coupon code इस्तमाल कीजिए, Yogi 10, discount के साथ आप इस batch को जोइन कर सकते हैं, ठीके, चलो, कोई doubt होता है, तो सामने नमबर लिखा होता है, चलो, ये वाला सवाल ट्राइ ट्राइ टीजे, foundation batch में live ने, ने, देखो, live में क्या होता ना, एट गंटी की live class ना, उसमें इतनी बातचीत हो जाती है, कि वो कोई मतलब नहीं रहता, तो बच्छो, जब आप class लोडेना, तो आपको live class में महसूसी, जवरत नहीं महसूस होनी, विस्वास बनी मेरा, देखो, एक तर जब भी तभी number of mole लिटाले होते हैं, तो उपर रठा जाता है द्रमान, नीचे रठा जाता है अडुभार, बस इससे number of mole लिटलाते हैं, अरे बोलो clear है, हाँ, first lecture नहीं, आप first lecture मत कहिए सोमना, आप बोलिए पहला chapter, पहला chapter में तीन lecture है, तीन lecture अप्लोड है, हाणा, मेरे भ 44, तो बताइए, इसमें number of mole लिटने आ रहे है, दो, अना, तो 8 नंबर of mole लिटने आ रहे है, तो A का दूसरा आंसर सही है, तो A का दूसरा ये देखो, option number A में आ रहे है, क्या बात है, ठीटे, और भी हम लोग निटाल सकते हैं, कोई बात रही है, जैसे कि 96 ग्राम, O2, सर इ 32 टोटी O2 है, तो 3 mole, 3 mole किस में है, सर ये 3 में है, तो डीटा 3 होना चाहिए, ये दर तो डीटा 3 है, अरे बात समझ पा रहे हैं, नी मेरी समझ पा रहे हैं, बताओ, सर ये value वाला कैसिन का ले, अरे value का भी number of mole लिटने का formula होता है, क्या formula होता है, तो कह देना, ऊपर value रखा जाता है, पात दसमलो 6 लीटर, और नीचे 22 दसमलो 4, तो 5 चोटो 20, थोड़ा 6 चोटो 24, ये एट बटे 4 mole इसमें आ जाए रहा, तो तो कहने मतलब ये है ना, ति जो कुछ भी है रहा, बहुत अलाम से आप निटाल सकते हो, बिना PC Tension थे, आड़े बढ़ी है, ये वाला सव जरह होती है, उन 4 जरह में वाल्वे कौन कौन से लड़े होती है, उस वाल्वे से सम्मधित सवाल है, आप मुझे बताइए, कि कहां पार कौन सा वाल्वे लड़ा होता है, फटा बड़ दिल्दी से अंसर दीजे, मालों के हिर्दाय में धार रखना, चार चैम्बर होते हैं, उपर वाले चैम्बर को बोलते हैं, राइट औरिकिल, नीचे होता है, राइट वेंटकल, ये लेफ्ट औरिकिल, ये लेफ्ट वेंटकल, समझ मैं आ रहा है ना, बताओ, कहां पर कौन सा वाल्व लड़ा होता है मेरे दोस्त, तो टहना ठी, राइट, औरिकिल, यहनि दाय आलिंद, दाय निलैटी बीच यहाँ एक वाल्व लगा होता है इसे कौन सा वाल्व टहते हैं तो टहते ना, इसे बोला जाता है ट्राइट अफसेट वाल्व ट्राइट अफसेट, ठीके सेम तरीटे से याद अखना बायालिंद और बायालिंद बीच भी एक वाल लगा होता है सार इसे बोला जाता है बायकपसिट वाल और बायकपसिट वाल को ही बोलते हैं हम लोग माइटरल वाल माइटरल वाल तो इन्होंने बायकपसिट पूछा है तो बाया आलिंद बाया निला है तो बाया आलिंद बाया निला है ये सवाल का सही अंसा जाना चीए ति हमारा माइट्रार वाल लेफ्ट औरिकल और लेफ्ट वेंट्रेल के बीच लगा होता है option number D ठीटे अच्छा तुम मेंसे कोई जानता है एक और वाल भी होता है जिसकों अंडोट बोलते है पल्मो नरी वाल या सेमी लुनार वाल भी बोलते हैं उसको पताईए आप मेंसे कोई मुझे बताए सेमी लुनार वाल पर कहां लगा होता है ये तीसरा वाल होता है और चौथा वाल होता है आरोटा वाल तो जल्दी बताईए सेमी लुनार वाल टहां लगा होता है आरोटा वाल टहां लगा होता है इस्टा भी मुझे आंसर देते दरहिए किसी डू बता है तो बधाओ तो सेमी लुनार वाल अंध चंद्राट वाल यह लड़ाये जाता है तुम्हारा फुस-फुस धंदी में तहां पर लड़ाये जाता है फुस-फुस धंदी में पल्गोनरी अर्ट्री और याद अरोटा जो वाल्व है सर यह लड़ाये जाता है महा धंदी में तो आपके दिल में कितने तरहेटे वाल्व होते हैं सर चार त आपको क्लियर होना चाहिए ति कहां पर लड़े होते हैं ठीटे चलो आज़े बते हैं यह लिए फोर्टीन नमबर ट्राइटीजिए लोड़ी से चोदर नमबर टावर से बॉल ड्राने वाला कोश्चन का यह सर एट रोज दस से बीस कोश्चन ठीटे मतला उमन्द तुम यह टेह रहे हो कि मोशन वाले कोश्चन सौल का दे निमेल टल हना यही टेह रहे हो ना ठीटे चले कोश्चन अबर फोर्टीन ट्राइटीजे बोला जा रहा है कि एट रत ए वाला व्यक्ति बी रत वाली महिला से विवार चड़ता है मतला आत इन्हों ने बोला कि एक ब्लेड ग्रूप ए है यह माली जैप पुरूष्टा ब्लेड ग्रूप है और दूसरा महिला का ब्ल बच्चा होगा उस बच्चे के AB blood drop होने की क्या possibility है कितने percent possibility है ये सवाल है पताओ तो मेरे भाई आपको इस तरीटा पता है कि महिला और पुरुस एक combination से जो बेबी पैदा होगा उसमें कैसे हम लो निटालते हैं कौन सा blood drop है जैसे कि महिला है पुरुस है ठाली ठाली जड़े हो तो दूसरी जड़े O O O अपनी तरफ से लगा लो ये तरीटा होता अपनी तरफ से O लगा लिए तो महिला हमने लिट लिए AO पुरुस लिट लिए BO उससे कोई मतलब नहीं होता आप कहां काम महीला मान रहा हूं कहां पोस सीधा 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 इंकर ट्रॉस ट्राइए तो चार पॉस्बिल्टीर में सबसे पहली पॉस्बिल्टी बनी बेए और कुछ नहीं होता सिर्फ ए होता है B.O. कुछ नहीं होता, सिर्फ B होता है O.O. में A को हटा होगे तो ये 4 possibility के blood group बन सकते हैं बच्चे में लेगे इन्होंने क्या बोला इन्होंने ये बोला है 4 possibility के बन तो सकते हैं आप A.B. रत्समूँ होने की possibility बताईए तो A.B. blood group सिर्फ 8 है possibility रित्री है 4 तो बताईए 4 possibility है तो answer किस्टे साथ जाना चीए answer जाना चीए इस्टा 25% के साथ बताऊ ठीके अरे बोलो clear है मैं इसमें एक question पूछना चाहूँगा एक question पूछना चाहूँगा आप लोगों से अना उस्टे लिए आप मुझे पहले से माफ कर दीजे तो आप question बहुत पूछते हो अगर धोटे से मैंने यहाँ पर B न लिठा होता A.B. लिठा होता क्या लिठा होता? A.B. अना धोटे से मैंने यहाँ पर सिर्फ क्या लिठा होता? A.B. अब मुझे बताइए इस सवाल का उत्तर क्यतना होता? जल्ली बताइए मतलब मैंने क्या किया? A.2 ऐसे ही रहने दिया लिठा जो महिला थी उस्टू जर्या पर क्या कर दिया? A.B. B.T. जर्या कर दिया? A.B. और फिर तुमसे पूछ रहा है ठी बताइए उस्टा प्रथम बच्चा जो होगा वो A.B. ब्लड ग्रूप होने की क्या पॉसिबिल्टी होगी? A.B. ब्लड ग्रूप होने की क्या पॉसिबिल्टी होगी? प्रथम बच्चे में ठीरे तो आप क्या कहोगी? सर महिला जो है वो क्या है? तो आपके हैना महिला है सर देखो इस बार A, B पुरुस क्या है सर पुरुस है A तो जब A के आड़े कुछ ना लगा हो तो O लगा लो चलिए, ट्रॉस्ट आईए तो महिला, A, B पुरुस कितना A, O हम लोट इन दोनों के आपस में ट्रॉस्ट आ रहे हैं तो ट्रॉस्ट आईए, A, A कैसे भी ट्रॉस्ट आईए, मैंने माल लीजे इस्टो पड़ल के दोनों के साथ ट्रा दिया A, B समझ रहा है ना सब लोट अना, ओटा O, A, या A, O ओटा B के साथ O, B ठीक है अब सवाल ये भसेडा कि भईया कितने परसेंट है तो पहले ये देटो ये चार पॉस्टि आई इस चार पॉस्टि में एक A है समझ बात को दूसरा क्या है, A, B और तीसरा फिर से A है, देटो तीसरा फिर से A है, तो अगली बार थोड़ी न दुबारा A लिखोड़े, यार, A तो हो चुटा है न एक बार A तो हो चुटा है हरा, तो A हो चुटा है तो अगला क्या लिखोगे, O, B यानि ये तीन blood group के O, B न लिखोगे इसे B लिखे, यानि इन तीन blood group के बच्चे पैदा हो सकते हैं, बताओ इन 3 blood group के बच्चे पैदा हो सकते हैं 8A पैदा हो सकते हैं AB के पैदा हो सकते हैं और इस्टे पैदा हो सकते हैं बीटे इस्टे अलावा कोई नहीं न अब 3 blood group के पैदा हो सकते हैं तो मैं test दता हूँ AB पैदा होगा 1 total possibility है 3 गुड़े 100 अब आंसर जो जाना जीए वो जाना जीए 33 सही 8 बटे 3% के साथ अरे बोलो समझ भाज़े ना हलागी इन्होंने पहला बच्चा बोला था, हो सकता है सवाल में तुमसे दूसरा बच्चा बोल दे तो पहला बच्चा बता दे रहा कि कौन सा ब्लड प्रुप का होच उठा है लेकर मैं आपके बता दू दूसरा कहे चाहे तीसरा कहे तो कुछ भी आ सकता इन चारों में ऐसा नहीं है कि माल लीजे पहला बच्चा ए ब्लड प्रुप का हो जिया तो इस्टा मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि दूसरा बच्चा जो है वो एटा नहीं हो सकता या तीसरा बच्चा एटा नहीं हो सकता ये एदब रेंडम पॉस्बिल्टी होती है मतलब माल लीजे पहला बच्चा एटा हो जिया तो इस्टा मतलब ये नहीं कि दूसरा ए भी होगा या बी होगा तो दूसरा भी यह हो सकता है तो यह possibility एद्द emails random होती है समudgeो ना बात कुआ यह possibility एद्द emails random होती है हो सकता है सारे के सारे बच्चे blood group eachily हो जा है और यह बिल्कुल न न टहना कि चार बच्चे पैदा होने यह भी न टहना चार बच्चे पैदा होने पंद्रवा नमबर यह तो आसान यार पंद्रवा नमबर पढ़िए ठीटे समझ पाए ना मैं आपको क्या सिठाना चाह रहा हूँ तो चार बच्चे पैदा होगी डलत वो तीन पॉस्विल्टी में से कुछ भी हो सकता है सवाल देगे यह मानते हुए ठीट प्रतवी एच समान द्रमान घ्रंतो का एगोला है ठीटे मान लिया प्रतवी ती सतय से 32 मीटर ती डहराई पर जाने पर पिंड़े के भार में तितने प्रशक्ती कमी हो ली ठीटे आपको पता है ठीट आप प्रतवी से प्रत्वीटी सतय से चाहे बच्चा उचाई में जाओ या फिर चाहे गहराई में जाओ धानतना उचाई में जाओ तब भी बच्चो गृत्वी तोड़ घटता है या फिर आप गहराई में जाओ तो भी गृत्वी तोड़ घटता है दो रो टंडिशन में डूती तोड़ घरता है ट्लियर है न सप्टो ठीक है चलो तो मेरे भाई ये बताओ जब डहराई में जाते हैं तो डहराई में जाने पर G- वरापर फॉर्मला होता है G bracket में 1-H upon R धानखेरा ये फॉर्मला तर लगाए जाता है जब लोड़ बताइए तहां पर जाते हैं डहराई में ये डहराई क्ली फॉर्मला होता है उचाई में जाने जली दूसरा होता है तो मैं ऐसा कह सबता हूँ तो चलिए सॉल्ट आते हैं तो G- बराबर G टितना डहराई में जा रहे हैं 32 क्लोमीटर तो H फीजर है पर हम लोड 32 क्लोमीटर कर सकते हैं और प्रतवीटी 33 कितनी होती है 6400 क्लोमीटर इतना लिद दिया मेरे भाई ये बताओ अडर मैं यहां से G- बटे G पूछू टितना होगा तो मुझे टैंसल करना बढ़े रहा 32 से टैंसल करना पड़े रहा 6400 क्लोमीटर तो 1-1 बटे 200 तो 1-1 बटे 200 को 199 बटे 200 कर सकते हैं बच्चों जल्दी से मुझे बताइए ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई G- बटे G 199 बटे 200 आज़िया ये बात सब तो क्लियर हो गई कैसे इस्टा परसेंटेज में टालेंगे घटा की नहीं डटे कैसे घटा मतलब ये है टि G- कमान तुम्हारा 200 था सॉरी G- कमान 200 था तो G- कितना हो गया 199 अरे ऐसे ही तो बोलो गई G तुमारा 200 था तो G- 199 तो 200 से 199 दो 100 से जब 199 हुआ तो धटा तितना धटा 8 कितने में धटा है 200 में तो 8 बटे 200 और बुड़े बठाईें znajे कितना ठालना पड़े रहा 100 ठालना पड़े रहा तो मेरे भाई यहाँ अंसर जाए रहा 1 बटे 2% के साथ 1 by 2% के साथ पताईए तितना तरना पड़े रहा 100 तरना पड़े रहा तो मेरे भाई यहां आंसर जाए रहा 1 बटे 2% के साथ 1 by 2% के साथ 1 by 2% पताई तितना होता है 0.5% 0.5% जल्दी से सब लोग चेक करते बताओ आपको तरीटा कॉनसेप्ट सब को समझ में आयाटी नहीं आया ठीटे ना 0.5% एजड़म एड़ेक्ट आ रहा है किसी तरह कोई धोटा मत रखे रहा ठीटे चलो यार सवाल तो आज ज्यादा थे अच्छे-च्छे मैं सवाल लेके आया था यार सवाल देखो आना बट आज थोड़ा हो नहीं पाए तो मैं एक काम करता हूँ यह सारे सवाल जो है ना ठीटने सवाल थे 22, 23, 24, 25 काफी सारे सवाल थे यार तो कोई बात रही यार हम लोग इस सवाल को कल करेंगे कोई आज थोड़ा ठैम भी हो दिया ना यह तो कॉंसेप्ट मैंने आपको बढ़िया बढ़िया बता दिया है फिलाल मैं आपको फिर से बता दू अगर आप साइन्स अच्छा करना चाहते हैं तो आप मेरे कम्प्लीट साइन्स के बैच से जोड़ सकते हैं कम्प्लीट साइन्स टा बैज सिर्फ पर सिर्फ 399 रुपा है और 399 में पूरा पूरा साइन्स यानि फिजित स्टेमेश्ट्री बैलोजी टे साथ ठीके इसे अलाबा अगर आप चाहे तो माई परसला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके एलप टेटनीशन टा एक फाउंडेशन बैज ले सकते हैं जिसमें आपको सिविटी वन जिसमें आपको सिविटी वन के साथ साथ सिविटी टू इसकी पूरी तयारी टाई जाए नहीं और आप सोच देठिये मैथ पूरा रिजनेन पूरा gtgs पूरा science पूरी फिजेट स्टेवेश्टी वैलोजी ट्रेड पूरा बेसिक साइंस रिजनेन ट्रॉइन पूरा ठीक है रिजनेन पूरी सिर्फ और सिर्फ आठ सो चौट रॉप है हाना तो आप 8400 रुपए में इस बैच को जोईन करके अपनी तैरे को ऐसा बना सकते हैं ति आप सेलेक्शन तक पहुश सथे हैं चलो अचा आज लेक्चर में सब लोग कमेंट रेके जरूर बता देना ति आज टी क्लास कैसी रही आपको वो जो आज का धासू कॉंसेप्ट थ हरा वो आपनों समझ में है टनी आया वो एक लियर हुआ नी ट्लियर हुआ कभी दुबारा वैसे सवाल आ जाये तो तर पाओडे या फिर नहीं ठीटे चलिए बाटी सवाल में कल रादूना अभी बहुत अच्छे-च्छे सवाल थे नेश्ट क्लास में सवाल रादूना झाल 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 झाल